वैसे तो जम्मू एंड कश्मीर का इतिहास इतना लंबा और कॉम्प्लिकेटेड है कि यूट्यूब वीडियो तो छोड़ो, एक किताब में भी वो फिट ना आए, एक लाइब्रेरी लग जाएगी तब शायद कुछ समझ में आए। लेकिन कश्मीर के रीसेंट हिस्ट्री में दो ऐसे साल हैं जिसने यहां की डेस्टिनी बदल के रख दी है। मैं बात कर रहा हूं 1987 एंड 2019 के बारे में। दोनों ही सालों में ऐसा मास्टर स्ट्रोक खेला गया कि स्टेट में धमाका हो गया, क्वाइट लिटरली। पिछले कुछ दिनों में 40 से भी ज्यादा जानें गई हैं यहां। High level of military casualty तो है ही, साथ ही साथ निहत्थे सिटीजन्स को चुन चुन के मारा जा रहा है टेररिस्ट द्वारा। डर का माहौल बनाया जा रहा है और इसीलिए बहुत लोगों को लिए ये 1990s का टेररिज्म, 1990s का खौफ याद दिला रहा है। आज के जम्मू एंड कश्मीर के इस नए खौफ को समझने के लिए जाना पड़ेगा हमें रिवाइंड करके 1987 तक। जम्मू एंड कश्मीर में अहम इलेक्शंस का वो साल, एक तरफ था कांग्रेस एंड एनसी का अलायंस और दूसरे तरफ उनके खिलाफ मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट या एमयूएफ का अलायंस, जिसमें लोकल पार्टी शामिल थी। दोनों तरफ से जम के कैंपेनिंग हुई। बहुत लोगों को लग रहा था कि इस इलेक्शन से डेमोक्रेसी की बहाली होगी वैली में और शांति का वातावरण अब फाइनली वापस आ जाएगा। लेकिन मार्च 23 1987 के इलेक्शंस में जो हुआ और उसके बाद जो खेल खेला गया, उसके वजह से जम्मू एंड कश्मीर की तकदीर ही बदल गई और डेमोक्रेसी से उसका नाता टूट सा गया। जोजी जोसेफ के नए किताब में द साइलेंट कू में बखूबी दिखाया गया है कि कैसे 1987 का जो इलेक्शन था वो दिल्ली से राजीव गांधी के कांग्रेस सरकार ने मैनेज किया था। नतीजा तो पहले से ही फिक्स था, फारूक अब्दुल्ला को इलेक्शन जीतना था। तो क्या करें? वोटर्स को धमकाया गया, बैलेट बॉक्सेस को टैंपर किया गया, कैंडिडेट्स को प्रेशराइज किया गया और इलेक्शन ऑफिसर्स के साथ मिलकर रिजल्ट्स को ही बदल दिए गए। फॉर एग्जाम्पल, वाची कंस्टिट्यूएंसी पुलवामा में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के सेक्रेटरी ने खुद मैनिपुलेशन किया, मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट के विनर को लूजर घोषित कर दिया। बांदीपोरा में भी ऐसा ही हुआ और फिर रिजल्ट्स ओवरटर्न करने के बाद एमयूएफ के वर्कर्स को पुलिस स्टेशन में ले जाकर खूब अच्छे से उनकी खातिरदारी हुई। हिजबुल मुजाहिदीन के कर्ता धर्ता आज इंडिया के one of the most wanted Syed Salahuddin का नाम आपने जरूर सुना होगा। पहले उनका नाम होता था यूसुफ शाह। श्रीनगर के लाल चौक कंस्टिट्यूएंसी से कैंडिडेट भी थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के गुलाम मोहम्मद शाह से जीतने के बावजूद वहां के डीएम ने रिजल्ट्स को बदल दिया और एनसी को विनर घोषित कर दिया। शाह ने जब प्रोटेस्ट किया तो उन्हें घसीट के पुलिस स्टेशन ले जाया गया और बंद कर दिया गया। सईद अली शाह गिलानी अपने मरते दम तक एक एंटी इंडिया वॉइस, वो भी 87 के इलेक्शंस में सोपोर से कैंडिडेट थे। कहने का मतलब है कि एक पूरी जनरेशन ऑफ कश्मीरी लीडर्स जो डेमोक्रेसी में हिस्सा लेने का सोच रहे थे, हिस्सा ले रहे थे, उन्हें जूते मारकर भगा दिया गया। और इसके बाद वो क्या हुआ? वो जाकर पाकिस्तान के गोद में बैठ गए। इसी के बाद बॉयकॉट और आजादी के नारे बुलंद होने लगे। सिस्टम और बंदूक के दम पर इलेक्शंस तो कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जीत लिया, लेकिन लोगों का जो समर्थन था, जो विश्वास था डेमोक्रेसी पे, वो खो दिया। इन्हीं वजहों के कारण मिलिटेंट्स को लोकल सपोर्ट मिला बहुत जल्द। उस समय भी दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज थे, सुप्रीम कोर्ट थी, मीडिया भी थी कुछ हद तक, लेकिन उन्होंने कुछ खास नहीं किया। आज ये बात साफ हो चुकी है कि 87 में जम्मू एंड कश्मीर इलेक्शंस को रिग किया गया था। राजीव गांधी के इस मास्टर स्ट्रोक को आज हम इतिहास के डस्टबिन में पाते हैं, लेकिन उस समय कुछ बोलते तो वो एंटी नेशनल पाकिस्तानी सपोर्टर बन जाते। तब भी उस समय मीडिया ने आज के मीडिया से ज्यादा बोला। 1987 इलेक्शंस के एक दो साल बाद तक सब चंगा सी था भी, फिर आया धमाका। अंग्रेजी में कहते हैं ना, काम बिफोर द स्टॉर्म। 1989 में आईएसआई बैक्ड मुजाहिदीन ने रशिया को अफगानिस्तान से बाहर खदेड़ दिया। उस समय पाकिस्तान आईएसआई के पास समय था, पैसा था, पावर था और इन्फ्लुएंस था, और शुरू हो गया वैली में 1990s का आतंक। किडनैपिंग्स ले लीजिए, टारगेटेड किलिंग्स ले लीजिए, कश्मीरी पंडितों का पलायन ले लीजिए। 87 के बाद कश्मीर में लोग ऐसे में ही सुलग रहे थे, उनको लग रहा था उनके साथ गलत हुआ है, अपमानित महसूस कर रहे थे अपने आप को। पाकिस्तान ने आकर उस पे घासलेट डाल दी और एक पूरे जनरेशन को उसका खामियाजा भुगतना पड़ा। आतंक, अराजकता, आजादी के नारों ने सालों तक वादी को अपने चपेट में रखा। यह सब 2000s के एंड तक तो चला, फिर कम होता नजर आया। बहुत लोगों को लगा शायद अब कश्मीर में धीरे धीरे अब सिचुएशन ठीक हो जाएगी। आर्टिकल 370 के भी प्रोविजंस धीरे धीरे हटाए जा रहे थे। As a matter of fact 2013 में वैली में सिर्फ 78 एक्टिव मिलिटेंट्स रजिस्टर्ड थे। यह आंकड़ा हमेशा सरकारी आंकड़ों में कम से कम 200 से ऊपर रहा था। लेकिन जम्मू एंड कश्मीर ने शांति और सुख का भोग कितने दिनों के लिए किया होगा? 2014 में प्रधानमंत्री मोदी ने सत्ता में आते ही मेक इन इंडिया का नारा लगाया। अब यहां किसी ने सुना या नहीं पता नहीं, लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत ने इस बात पर अमल किया और टेररिस्ट पाकिस्तान से एक्सपोर्ट करने के बजाय इंडिया में बनाने लगे। हैशटैग आत्मनिर्भर। 2018 में हालत यहां तक आ चुकी थी कि आतंकवादी जो ऑफिशियली 300 का आंकड़ा पार कर चुके थे, लेकिन हर पाकिस्तानी आतंकवादी के बदले दो लोकल मिलिटेंट सब खड़े हो गए। मिलिटेंसी को बढ़ते देखकर सरकार ने वही किया, वही काम किया जो उसे अच्छे से करना आता है, सर्जिकल स्ट्राइक। लेकिन सरकार जब आर्मी वाला काम खुद करने लगे, माने पॉलिटिकल सर्जिकल स्ट्राइक, तो बम हाथ में ही फूट जाता है। नोटबंदी के बाद सबसे बड़ा master stroke abrogation of article 370। वो आर्टिकल जो जम्मू एंड कश्मीर को एक अलग स्टेटस देता था, वो आर्टिकल जो एक ब्रिज बनकर जम्मू एंड कश्मीर को भारत से जोड़ता था, उसे तोड़ दिया गया। जम्मू एंड कश्मीर को यूनियन टेरिटरीज घोषित कर दिया गया और सेंटर के नीचे ले आया गया।
1987 इलेक्शंस के तरह यह मास्टर स्ट्रोक देश हित में किया गया था, विकास के लिए किया गया था, डेमोक्रेसी के नाम पे और बंदूक के नोक पे किया गया था। जम्मू एंड कश्मीर अब और भी मिलिट्री के साय में जीने लगा। साल भर तक मोबाइल इंटरनेट कटा रहा और हजारों लोगों को डिटेन कर लिया गया इस शक पे कि वो उपद्रव कर सकते हैं। माने pre crime arrest, preventive detention, internet blackouts, ये एक्सपेरिमेंट्स जम्मू एंड कश्मीर में पहले आजमाए गए और अब तो पूरा भारत ही ऐसे एक्सपेरिमेंट्स देख रहा है। जम्मू एंड कश्मीर में जो वायलेंस आज हो रहा है, ये जो चुन चुन के लोगों को मारा जा रहा है और ये जो मिलिट्री पर हमला हो रहा है, उसको समझने के लिए 370 वाला मास्टर स्ट्रोक समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि 87 के फर्जी चुनाव के तरह 2019 में इस मास्टर स्ट्रोक ने कश्मीर में बारूद लाने का काम किया था, एक ऐसा माहौल बनाने का काम किया था जिससे पाकिस्तान या कोई भी आतंकवादी संगठन उसका फायदा उठा सके। पिछले दो सालों में 2300 लोगों को यूएपीए के तहत अरेस्ट किया गया है। उनमें से आज भी आधे जेल में सड़ रहे हैं। सारे लोकल पार्टीज को साइडलाइन कर दिया गया, Gupkar gang, Gupkar gang, anti national बोलकर उन्हें डस्टबिन में डाल दिया गया। दिल्ली से by remote control Jammu and Kashmir में नई पार्टी भी फ्लोट करने की कोशिश हुई। आर्टिकल 370 हटाने के दो साल बाद जम्मू एंड कश्मीर में टैक्स कलेक्शन आज आधा हो चुका है। यह है स्टेट ऑफ द इकोनॉमी वहां। 370 और कोविड 19 के डबल अटैक के बाद इंडस्ट्री कंप्लीटली डाउन है। जम्मू एंड कश्मीर में अनएम्प्लॉयमेंट रेट 21.6% है, देश में सबसे ज्यादा। कश्मीरी बिजनेसमैन अब यहां तक कह रहे हैं कि अगर जल्दी सरकारी मदद ना मिले तो 85% लोकल इंडस्ट्रीज यूनिट्स बंद हो जाएंगी। तो बाहर की इंडस्ट्री तो भूल जाइए, जो है वो भी बर्बाद हो रही है। कश्मीर चेंबर ऑफ कॉमर्स के मुताबिक सिर्फ पिछले दो सालों में कश्मीर ने पचास हजार करोड़ का नुकसान झेला है, पांच लाख नौकरियां कम हुई हैं कश्मीर में। और अब तो आलम यह है कि जम्मू के ट्रेडर्स भी सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। रिलायंस के नए नए स्टोर्स खुलने की बात है, नौकरियां और जाने की बात हो रही है। आर्थिक मंदी, बेरोजगारी, सरकार के प्रति गुस्सा और सिक्योरिटी फोर्सेस की बर्बरता, यह सब देखकर पाकिस्तानी आतंकवादी भी कह रहा है वाह क्या सीन है, चलो फिर से जले पर नमक डालते हैं, फिर से जम्मू एंड कश्मीर पर घासलेट डालते हैं। यह फिर से बाय द वे कोई इत्तेफाक की बात नहीं है कि आईएसआई बैक तालिबान ने अफगानिस्तान में जीत हासिल किया, अमेरिका को बाहर खदेड़ा और उसी के तुरंत बाद कश्मीर में टेरर एक्टिविटीज इतनी बढ़ रही हैं। और ये तीन रीजन से बहुत चिंताजनक वाली बात है। पहला, जिस तरीके से नॉन लोकल्स को चुन चुन के मारा जा रहा है, जिस तरीके से कश्मीरी पंडित्स को फिर से टारगेट किया जा रहा है, वो नाइंटीज का फॉर्मूला ही रिपीट हो रहा है। और सरकार को शायद यह बात अच्छी तरीके से मालूम थी कि आर्मी से मार खाने के बाद मिलिटेंट क्या करेगा, वो सॉफ्ट टारगेट की तरफ जाएगा, दहशत फैलाएगा। और हम माइग्रेंट्स को आज सेफर प्लेसेस में रखने की बात कर रहे हैं, लेकिन कब तक?
सारे लोगों को सुरक्षा देना नामुमकिन है और टेररिस्ट इसी बात का फायदा आज वैली में उठा रहे हैं। दूसरा बड़ा प्रॉब्लम, जिसको भानु प्रताप मेहता कहते हैं heads we win tails you lose strategy. ऐसे सॉफ्ट टारगेट को एम करो, दहशत फैलाओ, फिर सरकार भाई गुस्सा हो जाएगी, वो किसी को भी शक के बिना पर उठाएगी, अरेस्ट करेगी, कमर तोड़ देगी ऐसे लोगों की। और फिर क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा नौजवान हथियार उठाने के लिए और भी तैयार हो जाएंगे। ये इसी cycle of terror, violence, security forces becoming terrorist again के चलते ही पाकिस्तान ने मिलिटेंसी को जम्मू एंड कश्मीर में इतने साल जिंदा रखा है। और ऐसा भी नहीं है कि हर दूसरे दिन भारत पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक करे, क्योंकि चाइना भी हमारे दूसरे बॉर्डर पर बैठा है यही करने के लिए। हमारे पास आज ऑप्शंस भी लिमिटेड हैं पहले से, और पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है इसे होम ग्रोन टेरर दिखाने के लिए। भैया हमारा पैसा नहीं है, हमारा हथियार नहीं है, ये सब आपके लोग कर रहे हैं, हमारे तो लोग भी नहीं है। तीसरा प्रॉब्लम, शायद टेररिस्ट भी जानते हैं कि नॉन मुस्लिम्स को मारने से पूरे भारतवर्ष में कम्युनल डिवाइड और बढ़ेगा, एक दूसरे को हम ब्लेम करने लगेंगे, बदले की आग कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक जलेगी और जो काम बॉम्ब से ना हो पाया वो लोग खुद ही कर देंगे। तो उस एंगल से जम्मू एंड कश्मीर में टारगेटेड किलिंग से उसका अंजाम आप देश भर में देखेंगे। और नेता टाइप लोग जानते हैं इसको अपना एजेंडा बना के और हवा देंगे, बुझाएंगे नहीं। कुछ लोगों को लगता है, कुछ लोग मानते हैं कि नहीं नहीं नहीं, ये रिसेंट किलिंग्स नाइंटीज का रिवाइंड नहीं है। देखिए कुछ चीजें अलग भी हैं। लोगों को आज शायद थोड़ी ज्यादा समझ है कि पाकिस्तान का खेल क्या हो रहा है। यहां सरकार एक फुल स्केल पलायन होने भी नहीं देगी, और ना ही आज आईएसआई के पास नाइंटीज की तरह पावर, अनलिमिटेड पावर और पैसा है। लेकिन नाइंटीज में याद रखिए आतंकवाद जम्मू एंड कश्मीर को जलाने के लिए किया गया था। यहां मंसूबे पूरे देश में आग लगाने के हैं। पाकिस्तान का पुराना agenda, bleed India by a thousand cuts, तो रीरन नहीं है क्योंकि ये और डेडली है देन द 1990s। कुछ साल पहले तक ऐसे हमले जब होते थे तो नई दिल्ली पर सवाल उठते थे, इस्तीफे मांगे जाते थे, टीवी पर डिबेट होते थे, बाकायदा सरकार से सवाल पूछे जाते थे कि वो इतनी निकम्मी क्यों है। और वो तब जब जम्मू एंड कश्मीर अपने आप में पूरा का पूरा एक राज्य था, एक स्टेट था। आज यूनियन टेरिटरी होने के बावजूद, सरकार के नियंत्रण में होने के बावजूद कोई जवाब नहीं मांगा जा रहा है। कोई ये नहीं पूछ रहा है कि 370 मास्टर स्ट्रोक में ये छप्पन छेद कहां से आ गए। सवाल पूछा जा रहा है कि लिबरल्स चुप क्यों हैं। मांग की जा रही है कि कश्मीर की मेजॉरिटी जनता सड़क पर क्यों नहीं आ रही है माइनॉरिटी को सपोर्ट दिखाने के लिए। ये सारे सवाल तब पूछे जा सकते थे जब 370 हटाने के बाद कम से कम कम से कम जम्मू एंड कश्मीर को अपना स्टेटहुड वापस मिलता, कोई रिस्पेक्ट उनको अपनी वापस मिलती। तब पूछा जा सकता था जब पिछले दो सालों में इंटरनेट ऐसे नहीं काटा जाता जैसे बिजली जा रही हो। तब पूछा जा सकता था जब निर्दोष लोगों को यूएपीए मारकर महीने महीने, साल भर साल जेल में बंद होता। यह सवाल आप तब पूछ सकते थे जब जम्मू एंड कश्मीर में विकास गड्ढे में नहीं गिरा होता। और यह सवाल आप तब पूछ सकते थे जब बाकी देश भर में मेजॉरिटी जनता, मेजॉरिटी मीडिया माइनॉरिटी राइट्स के लिए और उनके अत्याचारों के खिलाफ सड़क पर खड़ा होता।
नो डाउट हमारी फौज ये द रेजिस्टेंस फ्रंट को भी ढूंढ निकालेगी जो ये सारी हरकतें कर रही है और उन्हें भी मुंह तोड़ जवाब देगी। लेकिन इस फेलियर ऑफ गवर्नेंस की वजह से जो इस बारूद में जो चिंगारी लगी है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? उसके बारे में सवाल कौन करेगा? हाल ही में बीजेपी ने मोदी जी के पॉलिटिक्स में 20 साल पूरे होने पर उनके 20 अचीवमेंट्स, उनकी उपलब्धियां गिनाई। लेकिन हैरानी की बात यह है कि उसमें नोटबंदी का नाम ही शामिल नहीं था। 2016 में उनका सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक, ब्लैक मनी को खत्म करने का एक झटका सोल्यूशन। पांच साल लग गए उस फेलियर को मानते मानते। 2019 में हटाए गए 370 को अभी सिर्फ दो साल हुए हैं और परिणाम सबके सामने है। अब देखना यह है कि यह मास्टर स्ट्रोक कितने दिनों में ऑफिशियली डस्टबिन में जाता है और क्या हम कश्मीर में अब पॉलिटिकल पार्टीज के साथ लोकल्स को इन्वॉल्व करके पाकिस्तान के मंसूबों को हरा सकेंगे या फिर चलते रहेंगे, जपते रहेंगे, सब चंगासी। कैसा लगा ये एपिसोड? कश्मीर हमेशा ही एक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक रहा है और उसे एक यूट्यूब वीडियो में डाला भी नहीं जा सकता है। वैसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छह और एपिसोड्स हैं जो हमने यहां बनाए हैं, कश्मीर की हिस्ट्री से लेकर 370 से लेकर और आज के सिचुएशन तक, वो भी जरूर देखिएगा। एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है, लेकिन याद रखिए कश्मीर में जो आज होता है वो पूरा पूरी पूरा देश देखता है अगले कुछ महीनों में, अगले कुछ सालों में। अगर हमारा काम आपको पसंद आता है तो जरूर सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए इस एपिसोड को। और हाँ, अभी जो आरबीआई के गाइडलाइंस है उसके वजह से हमें काफी प्रॉब्लम हुई है, हमारे मेंबर्स को काफी प्रॉब्लम हुई है, तो जरूर जाइए patreon dot com slash the Deshbhakt पे और एक एनुअल मेंबर बनिए जिससे हम ऐसे एपिसोड्स आपके लिए और भी बना सके। Thanks for watching.